Welcome to online और offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि UP ITI का रिजल्ट जैसे ही आएगा उसकी जानकारी मैं आपको जरूर दूंगा। तो UP ITI का रिजल्ट 5-6 घंटे पहले आ गया है। तो सबसे पहले सॉरी बोलना चाहूँगा कि मैं आपको जो है इंस्टेंटली अपडेट नहीं कर पाया क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिजी था। आपके लिए वीडियो का मटीरियल मैं गैदर कर रहा था जो रात में आपके लिए टनर की वीडियो लेकर आने वाला हूँ। तो भाई मैं आपके यहाँ पर जो है फिर भी मैं रिजल्ट की वीडियो लेकर आ गया हूँ। यहाँ पर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताऊँगा, वीडियो पूरी देखना तभी आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी, अदरवाइज जो है स्किप हो जाएगी। अगर आपने अभी तक अपना रिजल्ट नहीं चेक किया है, वैसे तो मोस्टली बच्चों ने चेक कर लिया होगा, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप जो है ऐसे इंटरफेस पर पहुंचेंगे। यहाँ पर आपको अपनी रजिस्ट्रेशन नंबर और नीचे जो है डेट ऑफ बर्थ डालनी है जिससे आपने फॉर्म फिल किया था वही वाली, और सबमिट पे क्लिक करना है। जो बच्चे सिलेक्ट होंगे उनका दूसरा इंटरफेस ओपन होगा और जो बच्चे सिलेक्ट नहीं होंगे उनका दूसरा ओपन होगा। तो वो अभी मैं आपको दिखा दूंगा जो बच्चे सिलेक्ट होंगे कैसा ओपन होगा और जो बच्चे नहीं होंगे उनका कैसा होगा। तो भाई जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं और उन्हें लगता है कि उनको जो ट्रेड चाहिए थी वो उनको मिल गई, तो आप जाके अपनी सीट को फ्रीज करवा सकते हैं और उसमें एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको इलेक्ट्रीशियन चाहिए था लेकिन उनको मिल गया वेल्डर, जिनको कोपा चाहिए था उनको मिल गया इलेक्ट्रीशियन, तो उनको भाई वेट करना पड़ेगा। अगर आप अपनी ट्रेड से सेटिस्फाइड हैं तो ही आप ITI जाइए। अगर आप अपनी ट्रेड से सेटिस्फाइड नहीं है, आपको लगता है कि आपको वेट करना चाहिए, तो आपको थर्ड काउंसलिंग का वेट करना पड़ेगा और जो है उस ट्रेड का वेट करना पड़ेगा जो आपको चाहिए। और जो बच्चे एक बार अपनी सीट को फ्रीज करवा लेंगे ITI में जाकर, उनका third counselling, fourth counselling, fifth counselling, जो भी फ्यूचर में काउंसलिंग आने वाली है उस पर आपका जो है नाम नहीं आएगा, वहां से आपका नाम हट जाएगा। 16/7/2018 तक आपको जो है ITI जाना पड़ेगा, नज़दीकी गवर्नमेंट ITI, और अपना जो भी आगे का प्रोसेस होगा एडमिशन का वो आपको करवाना पड़ेगा अगर आप अपनी ट्रेड से सेटिस्फाइड हैं तो। यही प्रोसेस सेम दिल्ली में भी एप्लीकेबल है, मोस्टली स्टेट्स में यही प्रोसेस जो है अवेलेबल होता है, एप्लीकेबल होता है और इसी तरीके से एडमिशन प्रोसेस चलता है। मीन्स एक बार आपने जो है अपनी सीट ले ली तो आप जो है सेकंड के बाद जो थर्ड और फोर्थ काउंसलिंग आएगी उससे बाहर हो जाएंगे। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपका इंटरफेस यहाँ पर ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यहाँ पर आपको DOB डालनी है। तो पहले मैं वो दिखा देता हूँ जिस बच्चे का पहले सिलेक्शन हुआ है। तो भाई यहाँ पर मैंने रजिस्ट्रेशन ID और यहाँ पर जो है DOB डाल दिया है। अब जैसे ही जो है आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखो किस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। ये बच्चा सिलेक्ट हो गया है, इसका जो है मैकेनिक डीजल में नंबर आया है। अब भाई जो इसको ट्रेड चाहिए थी वो इसको मिल गई है, इसकी कैटेगरी SC थी। तो ऐसे ही ये बच्चा आप जाके अपनी सीट को फ्रीज करवाएगा। इसका जो है यहाँ पर SCVT 2018 में नंबर आया, NCVT में नहीं आया। तो आप भी देख लेना कि आपका SCVT में आया या NCVT में आया।
तो अपने नज़दीकी ITI जाकर अपनी फ़ीस को सबमिट करवाकर अपना जो है सीट को फ्री करवा सकते हो और अपना एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपने एक बार एडमिशन ले लिया, पहली बता दूं, आप थर्ड काउंसलिंग फोर्थ काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे। और जिन बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हुआ है उन बच्चों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो है यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा, अभी थर्ड काउंसलिंग भी आने की पॉसिबिलिटी है और फोर्थ भी और फिफ्थ भी। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनका इंटरफेस यहाँ पर कैसा दिखेगा। तो भाई जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनका सीधा सीधा जो है नीचे यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा रजिस्ट्रेशन आईडी और जो है यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद कि यहाँ पर नीचे देखें आप कि व्यवसाय में नहीं हो सकता, आपका चयन किसी संस्थान या व्यवसाय में नहीं हो सकता, ऐसा लिखकर आ जाएगा। तो यार निराश मत होइए, आपको जो है थर्ड काउंसलिंग के लिए भी वेट करना पड़ेगा। अगर उसमें नहीं होता तो फोर्थ का वेट करना पड़ेगा। तो यार ऐसा तो ये जो है लाइफ का पार्ट रहता है, किसी का सिलेक्शन होता है और किसी का नहीं होता। तो हर चीज़ में अगर आप निराश होने लग जाएंगे, अगर टेंशन आप लेंगे तो उससे क्या होगा, कुछ फ़ायदा तो होने का नहीं है। आप टेंशन मत लीजिए, रिलीफ लेके जो है आप थर्ड काउंसलिंग का वेट कीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। अगर इसके बाद भी आपके माइंड में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों के जवाब दे सकूं। धन्यवाद।